India Dastak news में आप सभी का स्वागत है। जिस तरीके से देखा गया सिविल लाइन विधानसभा के अंदर स्थानीय लोग और कार्य बीजेपी के जो कार्यकर्ता थे वो रणजीत सिंह के टिकट नहीं मिलने पर विरोध पे रोड पे उतरे हुए हैं। वहीं गोपाल शर्मा का पुतला जलाने की तैयारी में लग गए हैं। वहीं हम रणजीत सिंह सोडाला जी के ऑफिस पहुंचे, अब हमसे बात करेंगे कि जिस तरीके से कार्यकर्ता विरोध कर रहे हैं वो अपनी राय क्या रखना चाहते हैं। रणजीत जी, जिस तरीके से गोपाल शर्मा को सिविल लाइन से टिकट प्रत्याशी बना के भारतीय जनता पार्टी ने उतारा है और आप टिकट की दावेदारी में चल रहे थे, अचानक से ये क्या होता है विरोध?
देखिए, ये अब मैं भी समझ में नहीं आया, न कार्यकर्ताओं के समझ में आया, लेकिन जो हालात अभी वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी के हो रहे हैं वो कर्नाटक की ओर ले जा रहे हैं। संकेत ऐसे हैं तो कार्यकर्ताओं में भयंकर नाराज़गी है जो पूरे राजस्थान में देखने को मिल रही है कि हमारे पे थोपे व्यक्ति को यहाँ पर लाकर चुनाव की टिकट दी गई और उससे पहले पार्टी के कामों के लिए, पार्टी के कार्यों के लिए हमें यूज़ लिया जाता है। मेरे को यूपी लगाया गया, दिल्ली लगाया गया, भीलवाड़ा लगाया गया। चुनाव में हम जाते हैं, दो दो तीन तीन महीने रहते हैं। जो पार्टी की रीति नीति से नहीं जुड़े हुए, जो थोड़े दिन पहले कांग्रेस की टिकट मांग रहे थे, उनके मंच पे कांग्रेस के मुख्यमंत्री महोदय थे, तो ऐसे लोगों का हमारे ऊपर थोप दिया गया, जाति का नाम लेके थोपा गया है। तो जाति के लोग उनके साथ शत प्रतिशत है, जो जन नेता होता है उसके साथ छत्तीस कौम होती है। और ये
तो रणजीत जी, जिस तरीके से हमने ये सुना था कि गोपाल सिंह ने पार्टी में, गोपाल शर्मा ने, सॉरी, गोपाल शर्मा सांगानेर विधानसभा से प्रत्याशी के की टिकट पे वहाँ दावेदारी कर रहे थे, तो अचानक पार्टी सिविल लाइन में कैसे बदलाव कर देती है?
देखिए, उनकी इच्छा थी, मेरे से भी बात हुई थी, सांगानेर से टिकट मांग रहे थे, उनको तो जयपुर में कहीं से भी दे दो, ये उन्होंने मानस बना लिया था और अपने संबंधों का उन्होंने गलत इस्तेमाल किया और पार्टी उस उनके इस काम में मददगार हुई है कुछ लोगों के द्वारा। मैं आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से यही कहना चाहता हूँ कि पार्टी के जो पदाधिकारी है आदरणीय मोदी जी को और उच्च संगठन को यही कहना चाहता हूँ, इस तरह से पार्टी का अगर ये रवैया रहा तो निश्चित तौर पे पार्टी नुकसान में जा रही है। हम पार्टी के कार्यकर्ता हैं उन्नीस सौ बयासी तिरासी से और जब से अब तक जुड़े हुए हैं, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से लेकर विभिन्न पदों पर रहे हैं। पार्टी ने जो जो जिम्मेदारियाँ दी है वो पूरी जिम्मेदारियाँ निर्वाह की है और सिविल लाइन विधानसभा का घर घर बच्चा बच्चा मेरे साथ सहानुभूति रखता है, मेरे परिवार का हिस्सा है, मुझे अपने परिवार का हिस्सा मानते हैं, जिसी कारण आज लोगों में विरोध हो रहा है और ये विरोध किस हद तक जाता है ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को निश्चित तौर पे अगर ये हालात रहे तो नुकसान होगा। इस तरह से थोपे हुए व्यक्ति को और कभी पार्टी की रीति नीति में नहीं रहे ऐसे लोगों को टिकट देना बहुत गलत है। हमारे कार्यकर्ता में रोष है, जो मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। थोड़े दिन पहले भी हमारे कार्यकर्ता दिल्ली जाके आए थे, उन्होंने भी कहा कि हमारे बीच का किसी व्यक्ति को दे दो, लेकिन पार्टी ने अनसुनी करी। ये गलत है, इसके परिणाम संभवतः गलत आएंगे। मैं भारतीय जनता पार्टी से आज उच्च नेतृत्व से यही आपके माध्यम से अपील करना चाहता हूं कि ये भारतीय जनता पार्टी को बहुत बड़े नुकसान का काम है और पूरे राजस्थान में हम देखने को देख रहे हैं कि बहुत बड़ा नुकसान भारतीय जनता पार्टी को भुगतना पड़ेगा। थोपे हुए व्यक्तियों द्वारा जो रीति नीति नहीं जानते, गली मोहल्ला नहीं जानते कि जातिवाद का बढ़ावा नहीं देना चाहिए। हम भारतीय जनता पार्टी के सिपाही हैं और भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं, लेकिन जो ये रवैया है उसका पुरजोर विरोध करते हैं। धन्यवाद।
जिस तरीके से हमने सुना रणजीत सिंह सोडाला, इनका कहना है कार्यकर्ताओं का मेरे को कोई पता नहीं किस तरीके से वो विरोध कर रहे हैं, पर स्थानीय नेता होने की वजह से उनकी मोहब्बत ये विरोध करवा रही है। मैं मोहम्मद नफीस, जयपुर से।